Hello fourth class, welcome to the online classes presented by AMM Public School. आज आपका Moral Value का टर्न है, तो निकालिए अपनी Moral Value की बुक। बच्चों पेज नंबर 51 पर आपका चैप्टर नंबर 11 है, The Sky is Falling, यानी जो आसमान है वो गिर रहा है। तो ऐसा क्यों नाम है इस चैप्टर का, वो अभी हम देखेंगे। सबसे पहले आपकी ये एक्टिविटी है, इसमें आपको ये जो कुछ इमेजिनरी क्रिएचर्स हैं, क्रिएचर, इमेजिनरी क्रिएचर्स मतलब जो केवल हमने अपनी सोच से बनाए हुए हैं, इनके नाम लिखने हैं और इन्हें कंप्लीट करना है। अब चैप्टर स्टार्ट करते हैं बच्चों। A rabbit lived in a forest. He like to hop, he like to eat carrots, he like to smell the flowers, he like to hear the birds sing. One day he was resting under a tree. एक रैबिट था जो कि एक जंगल में रहता था, उसे कूदना पसंद था, उसे कैरेट्स खाना, जो गाजर है वो खाना पसंद था, उसे फ्लावर्स को स्मेल करना पसंद था, और जो बर्ड्स थी जब वो गाती थी उसे उनका गाना सुनना भी पसंद था। एक दिन वो एक पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। A nut fell from the tree on his head. ऊपर से एक नट है वो उस ट्री से उसके सिर पर गिरा। It made a loud thud. उससे एक बहुत तेज आवाज हुई। The rabbit was scared and ran. तो जो खरगोश था वो डर गया और भागने लगा। Rabbit, ouch, the sky is falling, I must run and tell the king lion about it. ओहो, जो आसमान है वो गिर रहा है, मुझे भागना चाहिए और जो जंगल के राजा हैं शेर, उन्हें इसके बारे में बताना चाहिए। The rabbit began to run. जो रैबिट है, खरगोश है, उसने भागना शुरू कर दिया। He ran and ran on the way he met a deer. वो भागता रहा और रास्ते में उसे एक हिरन मिला। Deer, where are you going? हिरन ने उससे पूछा, तुम कहाँ जा रहे हो? The rabbit, the sky is falling, I am going to the king to tell him about it. जो आसमान है वो गिर रहा है, मैं जो शेर राजा है उन्हें बताने जा रहा हूँ कि आसमान गिर रहा है। तो जो हिरन है उसने कहा, I will come too, let's run. मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, चलो भागते हैं। The deer and the rabbit both began to run. A monkey was swinging on a tree. He saw the rabbit and the deer running. जो डियर और रैबिट हैं दोनों भागने लगे। जो मंकी था वो पेड़ पर लटक रहा था, झूल रहा था, उसने भी रैबिट और डियर को भागते हुए देखा। Monkey, hi friends, why are you running? Monkey ने उनसे पूछा, हाय दोस्तों, तुम क्यों भाग रहे हो? डियर ने बोला, The sky is falling. जो आसमान है वो गिर रहा है। We are going to the king lion to tell him about it. हम जो जंगल के राजा हैं शेर, उनके पास जा रहे हैं उन्हें इस बात के बारे में बताने के लिए। तो मंकी कहता है, I will come too with you, मैं भी तुम्हारे साथ आता हूँ। So they ran and ran on the way. A cow was bathing in pond. She saw the three animals running. तो जब वो भागने लगे, उनको रास्ते में एक गाय मिली जो कि पॉन्ड में नहा रही थी। तो उसने उन तीनों को भागते हुए देखा। Cow where are you going may I join you तुम कहाँ जा रहे हो? क्या मैं तुम्हारे साथ चल सकती हूँ? तो मंकी ने कहा as you wish the sky is falling we are going to the king lion to tell him about it जैसी तुम्हारी मर्ज़ी, आसमान गिर रहा है, हम शेर राजा के पास जा रहे हैं उन्हें इसके बारे में बताने के लिए। तुम चाहो तो आ सकती हो। काउ ने कहा really can I come along कि सच में क्या मैं भी साथ में चल सकती हूँ? तो डियर ने कहा हाँ ज़रूर। So all four of them began to run They ran and ran on the way. They met a peacock who was dancing. He saw them running. वो भागने लगे। भागते हुए उन्हें रास्ते में एक मोर मिला जो कि डांस कर रहा था। उसने उन्हें भागते हुए दिखा। Peacock I come too मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा। All five of them ran they reach the lion's den peacock ने कहा कि कहाँ जा रहे हो? उन्होंने बताया कि हम राजा के पास जा रहे हैं क्योंकि आसमान गिर रहा है उसे बताने के लिए। तो उसने कहा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा। तो वो तीनों, वो पाँच के, अब पाँच लोग हो गए थे, पाँचों भागने लगे और जो शेर की गुफा है वहाँ तक पहुँचे। Lion what is all this noise about इतना शोर किस बारे में है? क्यों है इतना शोर? All O king the sky is falling what shall we do हे राजा, आसमान गिर रहा है, हमें, हम क्या करें अब? तो उन सभी ने राजा से कहा। Lion who saw the sky falling peacock the cow knows all about it जो शेर है उसने पूछा कि आसमान को गिरते हुए किसने देखा? तो पिकॉक कहता है कि जो गाय है वो इस बारे में सब कुछ जानती है। तो काउ कहती है no the monkey knows all about it cow ने कहा, नहीं, जो मंकी है, बंदर है, वो इसके बारे में सब जानता है। मंकी बोला no I not I the deer knows all about it मैं नहीं, जो डियर है वो इसके बारे में सब जानती है। तो डियर ने कहा I don't know the rabbit knows all about it deer ने कहा, नहीं, मैं नहीं जानती। जो रैबिट है वो सब जानता है इसके बारे में। रैबिट कहता है yes sir I saw the sky falling हाँ सर मैंने आसमान को गिरते हुए देखा है। तो लॉयन कहता है where did you see it तुमने इसे कहाँ देखा? तो रैबिट कहता है I was sitting under a tree I heard a loud thud and I ran मैं पेड़ के नीचे बैठा हुआ था और मैंने एक बहुत तेज आवाज़ सुनी और मैं भागने लगा। Lion can you take us to the place क्या तुम हमें उस जगह ले जा सकते हो? रैबिट ने कहा I am afraid my lord मुझे डर लग रहा है मेरे माय लॉर्ड मतलब आका। तो लॉयन कहता है come on don't be afraid the rabbit took the lion to the place where he had heard the sound the other animals followed the lion looked up at the tree he understood what had happened he laughed and laughed तो बंदर उन सभी को वहाँ लेकर गया उस पेड़ के नीचे जहाँ पर वो मतलब लेटा हुआ था, बैठा हुआ था रेस्ट कर रहा था। तो लॉयन ने जब पेड़ को ऊपर से देखा, नट्स देखे उसने तो वो समझ गया कि असली बात क्या है और वो तेज तेज हंसने लगा। तो लॉयन कहता है you silly rabbit it was only a nut from the tree कि बेवकूफ़ रैबिट वो केवल एक नट था जो ट्री से गिरा था। Look up the sky still there now you go back home all of you उसने कहा कि देखो आसमान ऊपर ही है, अब तुम सब घर जाओ। वो हंसने लगा बहुत ज़्यादा सब पर। तो बच्चों, हमारा चैप्टर यहीं फिनिश होता है। इससे हमें क्या मोरल मिलती है? We should not trust the words of others blindly हमें दूसरों की बात आँख बंद करके नहीं सुननी चाहिए। First we should analyse the situation and then act wisely it is advice to always think twice before doing anything हमें पहले मतलब दूसरों की बात समझनी चाहिए, सुननी चाहिए, फिर सिचुएशन समझनी चाहिए, फिर उसके हिसाब से अपने आप सोचकर उस पर एक्ट करना चाहिए। अदरवाइज़ हमें इसी तरीके से हम बेवकूफ़ बन जाते हैं। तो चैप्टर यहीं फिनिश होता है बच्चों। अब ये एक्सरसाइज वर्क आप करेंगे। एक्सरसाइज वर्क आप इस वीडियो के थ्रू ही करेंगे। बुक में से ही करेंगे आप एक्सरसाइज इसकी पॉज करके बुक को, जिससे कि आप वीडियो भी देख सके और काम भी इसके साथ कर सके। अब मैं आपको इसके क्वेश्चन आंसर्स और वर्ड मीनिंग दिखाऊँगी बच्चों। ये फोर्थ क्लास आपके वर्ड मीनिंग है। वीडियो पॉज करके आप ये वर्ड मीनिंग करेंगे। ये क्वेश्चन आंसर्स हैं बच्चों आपके। वीडियो पॉज करनी है आपको और इन क्वेश्चन आंसर्स को अपनी नोटबुक में करना है। सारे क्वेश्चन आंसर्स आप अपनी नोटबुक में करेंगे। अब निकालिए अपनी आर्ट की बुक। पेज नंबर इलेवन पर बच्चों आर्ट की बुक में डो और फॉन दिया हुआ है, यानी कि मदर डियर और उसका बेबी डियर दिया हुआ है। बेबी डियर रेस्ट कर रहा है मदर डियर के पास में। तो आपको इसे कलर करना है और जो फ्लावर्स दिए हुए हैं इन्हें भी ब्राइट कलर्स का यूज़ करते हुए कलर करना है। साथ ही साथ आप पेज नंबर ट्वेल्व भी करेंगे बाइसिकल राइडिंग, साइकिल कैसे राइड कर रही है छोटी सी एक स्वीट गर्ल, तो ये आप दिखाएँगे इस पिक्चर में और अच्छे से इसे कलर करेंगे। साथ ही साथ एक इसमें टोर्टोइज भी है, उसे भी कलर करेंगे। तो ये आपका आर्ट का वर्क है बच्चों। मिलते हैं आगे की वीडियो में आगे के वर्क के साथ। Thank you.